दोस्तो अगर आप इंडियन नेवी में जोब करना चाहते हैं तो इंडियन नेवी की तरब से बहुती सांधर बैकेंसी निकल कर आई है इंडियन नेवी की तरब से ओफिसियल नोटिपिकेशन जारी हो चुका है जिसमें ट्रेट्समेन मैट की जो बैकेंसी रहेगी उसके बारे में मैं आपको इसकी सारी डीटेल्स बताऊंगा तो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है असक और आप सभी लोगों का मेरे यूटूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं यहाँ पर दोस्तो आपको जो इंडियन नेवी की ए ओफिसियल साइट खोल लेना है तो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है असक और आप सभी लोगों का मेरे यूटूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं यहाँ पर दोस्तो आप देख सकते हैं जो बैकेंसिस है वो यहाँ पर हेट कौर्टर्स अंडवान एंड निकोबार कॉमांड रिकॉर्मेंट ओफ ट्रेट्स वेन मेट इसकी यह बैकेंसिस है तो यहाँ पर ओनली ओनलाइन अल पर सेट करके रखें जैसे ही फार्म भरना स्टार्ट हो तो आपको वीडियो मिल सकें तो यहाँ पर आपका जो रिटन एक्जाम फोर ट्रेट्स मेन मेट बिल वी हेल्ड इन पोर्ट ब्लेयर तो यहाँ पर दोस्तो आपका जो रिटन एक्जाम होगा तो वो यहाँ पर तो आप इसे देख लेना है आपको यहाँ पर no interview will be held for requirement यहाँ पर no interview होगा उसके बाद में यहाँ पर दोस्तो आपकी जो ट्रेट्समेन मेट की general central service है यह general central service और यहाँ पर group C की post है non-gaggeted industrial pay band as per 7th CPC level बन का रहेगा यहाँ पर आपकी जो basically salary रहेगी यहाँ पर दोस्तो 18,000 से 56,900 पर दोस्तो total post की बात करें तो यहाँ पर trade cement met इसकी यहाँ पर दोस्तो post देख सकते हैं आपको यूर केटिगरी की 149 और यहाँ पर हैश्टी 25 और EWS 33 यहाँ पर total 338 पोस्ट और यहाँ पर trade cement met for total post 24 तो यहाँ पर सारी जो टोटल पोस्ट रहेगी 362 यहाँ पर दोस्तो आपका जो reservation रहेगा तो यहाँ पर reservation किस किस को मिलेगा वो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपकी जो age limit की बात करें तो यहाँ पर आपको bet win 18 से 25 साल के अंदर में होना चाहिए अगर आप over age है तो यहाँ पर दोस्तो किस category को कितनी छूट मिलेग बो भी यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपका जो qualification यहाँ पर दोस्तो इस form को भणने के लिए आपके पास में minimum 10B standard pass for recognized board institute and certificate from recognized industrial training institute in the relevant trade तो यहाँ पर जो भी relevant trade से आपके पास में 10B pass और plus ITI है तो आप apply कर सकते हैं आपर दोस्तो mode of selection यहाँ पर किस mode से selection होगा तो online application received are too large तो यहाँ पर देख सकते हैं application to be called from written test तो यहाँ पर जो scheme of written examination तो यहाँ पर दोस्तो आपका जो syllabus रहेगा यहाँ पर आप देख सकते हैं general intelligence and reasoning आईगी 25 नमबर की और यहाँ पर general English compression 25 नमबर और यहाँ पर numerical aptitude और यहाँ पर quantitative availability 25 नमबर की और यहाँ पर general awareness 25 नमबर टोटल 100 नमबर का आपका paper रहेगा पर दोस्तो प्रिविजनल appointment letter document verification और यहाँ पर examination center तो यहाँ पर दोस्तो आपका जो examination center रहेगा यहाँ पर port blayer तो यहाँ पर यह आपको ध्यान पूर्बा किसको समझ लेना हैं यहाँ पर opening and closing date time online registration portal तो यहाँ पर आपका online जो registration portal पर online आपके जो form है 26 अगस्त 2023 से start हो जाएंगे या आप इसे closing date इसकी रहेगी 25 सितंबर 2023 तक आप इसे apply कर पाएंगे यहाँ पर दोस्तो प्लेस और पोस्टिंग ड्यूटी station तो यहाँ पर आपकी जो पोस्टिंग और ड्यूटी कहाँ पर रहेगी उसके यहाँ पर आप देख सकते हैं इन जगे का यहाँ पर नाम लिखा हुआ है यहाँ पर आपकी जो duty रहेगी वो यहाँ पर उसके बाद में guideline for filling online application तो यहाँ पर दोस्तो आप उसकी सारी जो details है online form कैसे भराएगा तो इसकी यहाँ पर दोस्तो यह side है website यहाँ से आपको apply online करना है तो उस पर भी में आपको वीडियो बना के दे दूँगा जैसे form बरना start होगा तो यहाँ पर दोस्तो candidate reporting late तो यहाँ पर आपको आपका जो admit card आएगा उस पर जो reporting time दिया है उसके अंदर में आपको reporting कर लेना है आपका examination center पर तो यहाँ पर आपको उसकी details यहाँ पर देख सकते हैं 2 घंटे covering so objection तो यहाँ पर आपको 2 घंटे मिलेंगे यहाँ पर देख सकते हैं उसके बाद में यहाँ पर दोस्तो photo identity card तो यहाँ पर आपको कोई भी एक photo हो जिस पर और आपकी identity card ले जाना है यहाँ पर आपको admit card के साथ में original and valid photo identity search आधार card with photograph, pen card, passport, driving license, water card, bank passbook with photograph यहाँ पर दोस्तो इन में से जो भी document आपके पास में है photograph होना चाहिए उस पर तो वो document यहाँ पर आपको ले कर जाना है यहाँ पर दोस्तो राशन card and learning driving license will not be consider us valid identity proof तो यहाँ पर आपका जो राशन card और learner driving license यह आपको नहीं माना जाएगा note लिखा हुआ है यहाँ पर दोस्तो यहाँ पर आपका जो online फाम भराएगा उसमें यहाँ पर आपको personal detail basic and demographic details of candidate की लगेगी यहाँ पर आपका जो upload section for photo तो यहाँ पर आपका photograph upload होगा यहाँ पर signature और left thumb impression आपका upload करना पड़ेगा JPG format में जिसका size 20-50 के बी के अंदर में होना चाहिए signature का 10-20 के बी के अंदर में यहाँ पर आपका educational qualification and other details educational technical qualification as election government service इत्यादी यह इसकी details भी लगेगी और यहाँ पर आपका जो document upload matriculation mark sheet and ITI pass certificate आपका JPG format में only will be size ranging from 50-50 के बी के अंदर में ही यह upload करना पड़ेगा आपका जो photograph recent passport size color photograph होना चाहिए और यहाँ पर not older than 6 months आपका जो photograph है 6 महिने से ज्यादा पुराना नहीं होना चाहिए तो इस चीज का ध्यान रखिएगा यहाँ पर दोस्तो बित light background होना चाहिए आपको blue, red, black इस type में आपको color पीछे का background जो रहेगा वो light करवाना है यहाँ पर लिखा हुआ इस पस्ट और यहाँ पर आपका face और यहाँ पर eye clearly दिखना चाहिए यहाँ पर दोस्तो candidate soul signature plain white paper पर आपको blacking से करना है इस चीज का ध्यान रखना है blacking से आपको अपने signature करके ही upload करना है और यहाँ पर candidate left thumb impression soul on है plain white paper और blue या blacking thumb impression soul not be digitize its scan copy तो यहाँ पर इस चीज का ध्यान रखिएगा दोस्तो यहाँ पर list of ITI traits eligible to apply for the post तो यहाँ पर आपकी जो traits से है आप eligible है तो यहाँ पर दोस्तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है carpenter यहाँ पर computer hardware and network maintenance यहाँ पर अगर आपका duration आपने दो semester one year अगर banier का किया है यह तो आप eligible रहेंगे यहाँ पर आपको इसके लिए भी banier दोस्तो पर electrician यहाँ पर electrician DST यहाँ पर electrician power distribution और यहाँ पर दोस्तो electronics mechanics यहाँ पर electron electro plate यहाँ पर feeder की भी है यहाँ पर feeder DST आपकी जो information technology IT भी है यहाँ पर आपका machinist machinist grader और यहाँ पर mechanic maintenance straight के लिए आपको future यहाँ पर देख सकते हैं इसके लिए four same यहाँ पर मतलब यह दो साल के लिए चाहिए दो साल की IT इसमें उसके बाद में यहाँ पर दोस्तो mechanic computer hardware इसके लिए आपको दो सेम एक year का यह चल जागा one year और यहाँ पर mechanic diesel इसके लिए यहा पर mechanic radio TV इसके लिए भी दो साल का मांगा है और यहाँ पर painter general plumber इनके लिए पैंटर के लिए चाहर सेम दो साल और यहाँ पर इसका एक साल और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं builder यहाँ पर builder के लिए one year आईटी आई चलेगी और यहाँ पर आपके बास में फिर यहाँ पर दोस्तों builder pipe और यहाँ पर structure builder यहाँ पर buyer man यहाँ पर दो साल का मांगा है आईटी आई यहाँ पर दोस्तों टेलर अगर आप टेलर हैं टेलर की लिए है आपके पास में तो यहाँ पर बनियर का आईटी आई डिपलोमा चलेगा यहाँ पर civil engineering assistant इसके लिए दो साल का आई जरूर से apply कीजिएगा तो दोस्तों अगर आप आल इंडिया से है और इस फर्म को apply करना चाहते हैं अगर आप दस भी पास है आई टी आई तो जरूर कीजिएगा बहुती सांदर बैकेंसी है यह तो दोस्तों मैंने आपको join इंडिया नेवी की यह new requirement notification आपको बताया है इसक सारी डीटेल्स बता दी है तो आप वीडियो की नीचे description box में इसकी link मिल जाएगी बहां से आप इसे read कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो please like कीजिएगा और अपने दोस्तों में share कीजिएगा और अभी तक आपने हमारे चिनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करें सा आगे भी आपको इस से related वीडियो मिल सके थेंक्यू दोस्तों धन्यवाद